Hello student, welcome back to our channel. आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है केस स्टडी सीरीज। आप सभी को पता है कि क्लास टेंथ हो या क्लास ट्वेल्थ हो, उसके बोर्ड एग्जाम में जो कि हमारे आने वाले हैं मार्च में, उसमें मैथ्स के पेपर में जो सेक्शन ई होता है वो पूरा का पूरा केस स्टडी बेस्ड होता है। उसमें लगभग तीन केस स्टडीज़ आती हैं जो बारह मार्क्स की होती हैं। ये केस स्टडीज़ कुछ नहीं होती हैं, बहुत सारे कहानी के रूप में एक क्वेश्चन देते हैं और हमको क्या होता है, जो कॉन्सेप्ट होते हैं जो हमने क्लास टेंथ में और ट्वेल्थ में पढ़े हैं, उनके इंटीग्रेटेड कॉन्सेप्ट की नॉलेज सीबीएसई चेक करता है। तो हम क्या करेंगे, इन कुछ हम केस स्टडीज़ कर, करेंगे और उस, उसके थ्रू केस स्टडी को सॉल्व कैसे करते हैं और किस तरह से हम बहुत आसानी से चार के चार मार्क्स ले सकते हैं और पूरा का पूरा सेक्शन ई जो है, जैसे बच्चे बहुत घबराते हैं, उसमें हम हंड्रेड परसेंट मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो vrlearningcentres आपके लिए लेके आया है केस स्टडी की सीरीज़। तो हम आज हम पहली केस स्टडी करते हैं जो कि हमने ली है, जो सीबीएसई ने सितंबर 2022 में सैम्पल पेपर रिलीज़ किया था, उससे ली है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी पहली केस स्टडी। ठीक है, ये केस स्टडी ना एक कहानी है बहुत। सबसे पहले ना आपको अगर टाइम हुआ, अगर जब जब भी आप केस स्टडी सॉल्व करें, आप सैम्पल पेपर सॉल्व कर रहे हो, तो आप पहले आप सबसे पहले इस पैराग्राफ को पढ़िए, ठीक है, बहुत ध्यान से पढ़िए। इसी में हमको कहानी होती है, कहानी में नहीं फंसना होता है। कहानी में फंस गए तो कहानी के थ्रू हमें जो मैथ्स का कॉन्सेप्ट एक्सट्रैक्ट करना है वो देखना होता है। अब जैसे ये कहानी क्या है, एक क्राफ्टमैन है, ठीक है, जो बिल्डिंग वगैरह बनाते हैं, उन्होंने क्या देखा, वो म्यूजियम ऑफ सेवाइल था, एक कोई म्यूजियम था, उसमें इस तरह की आर्ट बनी थी, इस तरह की डिज़ाइन बनी थी। मतलब हमारे घरों में भी होता है ना, जैसे कि ये जो पैटर्न होता है कि पहले ये डिज़ाइन बनी है, फिर क्या कहते हैं, फिर ये डिज़ाइन बनी है, फिर ये ट्राइंगल सा बना, और पूरे में यही रिपीट होती है। तो इस पूरी की पूरी प्रोसेस पैटर्न को, ये जो पैटर्न देख रहे हैं हम, इस पैटर्न को नाम देते हैं हम टेसिलेशन। क्या नाम देते हैं बच्चों? टेसिलेशन। तो उन्होंने एक टेसिलेशन देखा, जो क्राफ्टमैन सर थे, उन्होंने एक टेसिलेशन देखा, उन्होंने कहा वो म्यूजियम ऑफ सेवाइल का टेसिलेशन था, उन्होंने कहा हम भी बनाएंगे, हम भी इसी तरह से अपना जो डिजाइनिंग है, अपना जो आगे का काम है, हम भी इनसे इंस्पायर होके हम भी कुछ नया करेंगे। तो उन्होंने क्या किया, एक कार्टेशियन प्लेन बनाया, ठीक है, मैथ्स पढ़े लिखे थे, अब कोई बिल्डिंग बना रहा है इतनी बड़ी बड़ी, तो मैथ्स तो आती होगी उसको बेसिक से। तो उन्होंने ये एक प्लेन बनाया, जिसको वो ये क्या बनाया उन्होंने, कार्टेशियन प्लेन। हम सभी जानते हैं कार्टेशियन प्लेन क्या होता है, ठीक है। तो उन्होंने कार्टेशियन प्लेन बनाया, उस कार्टेशियन प्लेन में उन्होंने क्या क्या रखा, ऑक्टागन्स। ऑक्टागन्स क्या होता है, ऐसा पॉलीगन जिसकी आठ साइड होती है, स्क्वायर हम सभी को पता है क्या होता है, और ट्राइंगल्स का यूज करके। तो ये है वो कार्टेशियन प्लेन ये। तो ये देखो आपने क्या बनाया इन्होंने, ऑक्टागन बनाया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ साइड बना ली ऑक्टागन। उसके बाद स्क्वायर भी है इसमें, देखो ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर है, ओके, और एक ट्राइंगल भी है, ओके, ठीक है भाई, ये देखो ट्राइंगल्स भी हैं। तो इनका यूज करके वो कुछ अपनी बिल्डिंग बनाने की प्रोसेस कर रहे हैं। अब सीबीएसई हमसे ये चाह रहा है कि आपको हमने ये इन्फॉर्मेशन दे दी, अब आप इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कीजिए और अपना जो मैथ्स का कॉन्सेप्ट उसको लगा के हमें इन क्वेश्चंस का आंसर दीजिए। Use the above figure and answer the following question. ये जो फिगर है इसका और इसका यूज करके आप हमें इन क्वेश्चंस का आंसर दीजिए। एक पहला, दूसरा, सी। एक जो पहला क्वेश्चन है वो एक मार्क का है, दूसरा क्वेश्चन है वो एक मार्क का है, और तीसरा क्वेश्चन है वो दो मार्क का है, और इसमें आपको ऑप्शन भी दिया है। ठीक है, ये पहला ऑप्शन है, या तो सी का पहला पार्ट ये वाला कर दीजिए, और ये वाला नहीं समझ में आता तो आपको ये, तो कुल मिलाकर चार नंबर है। और देखने में इतना डरावना लगता है कि लगता है ये नहीं हिलेगा, क्योंकि है बहुत ईजी। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि एक एक करके हमको तीन क्वेश्चन करने हैं, ए बी सी तीन पार्ट कर रहे हैं और करते हैं। देखो बहुत आसानी से इन क्वेश्चंस को हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो हम पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, what is the length of line segment joining the point B and F. अब ये कार्टेशियन प्लेन दिख रहा है, इसमें कुछ नहीं करना है, हमको बोला है कि जो बी और एफ है उसकी लेंथ बता दो। तो बी कहाँ है पहले तो ये ढूंढना पड़ेगा, इसमें बी कहाँ है, तो ये देखो ये छुपा हुआ है बी, दिखा बच्चों बी। फिर ढूंढना पड़ेगा एफ कहाँ है, तो एफ ये रहा बच्चों। तो बी और एफ को जोड़ने वाली लाइन की लेंथ पूछी है। अरे तो ठीक है, तो मतलब ये पूछ रहे हैं बी और एफ को जोड़ने वाली लाइन की लेंथ ये पूछ रहे हैं। तो हमको ये बी एफ चाहिए, तो क्या हमको चाहिए बी एफ की लेंथ चाहिए। लेकिन भाई लेंथ निकालने के लिए ये कार्टेशियन प्लेन दे रखा है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला हमने पढ़ा था कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, डिस्टेंस फॉर्मूला सबने पढ़ा था ना कि, तो डिस्टेंस फॉर्मूला के लिए पहले कोऑर्डिनेट चाहिए, तो कोऑर्डिनेट निकालेंगे बी और एफ के। तो बी के कोऑर्डिनेट कैसे निकालोगे, तो कोऑर्डिनेट देखते कैसे, पहले यहाँ पे देखो, इसके नीचे जाओ, परपेंडिकुलर जाओ, इसके नीचे देखो और इसके सामने देखो, तो इसके कोऑर्डिनेट मिल जाएँगे। तो भाई बी के नीचे गए, तो बी के नीचे गए, ये जा रहा है एक पे, देखो एक पे जा रहा है, और यहाँ पे गए तो ये दो पे जा रहा है। तो भाई इसके कोऑर्डिनेट हो गए वन कॉमा टू। यहाँ पे हमको क्या समझ में आया, बी के कोऑर्डिनेट हो गए वन कॉमा टू। अब एफ के देखेंगे तो एफ में नीचे जाओ बच्चों, ठीक है, एफ में हम क्या करेंगे, नीचे जाएँगे, ये एफ में नीचे जाएँगे, नीचे जाएँगे तो ये माइनस टू पे जा रहा है, और इधर किधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है ये नाइन पे। तो एफ के कोऑर्डिनेट हैं, एफ में नीचे गए और इधर गए तो ये माइनस टू कॉमा नाइन। अब हमको इनका डिस्टेंस निकालना है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला हमको पता है क्या होता है, डिस्टेंस फॉर्मूला होता है under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब किसी को भी एक्स टू और वाई वन मान लो, तो इसको मान लो मैं एक्स टू वाई टू मानता हूँ, तो इसको एक्स वन वाई वन मानता हूँ, तो यहाँ पे डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएँगे तो डिस्टेंस फॉर्मूला कैसे निकल के आएगा, इसमें से इसका स्क्वायर करो तो माइनस टू माइनस वन का whole square plus nine minus two का होल स्क्वायर, लो कर दिया। तो यहाँ पर कितना आया ये <clears throat> दो में से ये माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस नौ में से दो के कितना सेवन का होल स्क्वायर, कितना आया नाइन और प्लस फोर्टी नाइन, ये कितना आया रूट फिफ्टी एट। कितना आंसर आया इसका, रूट फिफ्टी एट यूनिट आया। रूट कितना आया बच्चों आंसर इसका, रूट फिफ्टी एट यूनिट्स।
लो, एक मार्क्स यहाँ से तुम्हारा कंफर्म हो गया। कुछ था इसमें, इस केस स्टडी में कुछ था? पहले क्वेश्चन में कुछ नहीं था। इसमें कुछ बस तुमको कोऑर्डिनेट देखना आना चाहिए। तो कोऑर्डिनेट देखते कैसे भाई? एक परपेंडिकुलर इधर बना दो, एक परपेंडिकुलर इधर बना दो, तुमको मिल जाएगा। इधर वाले से जो नीचे बना रहे हो डाउनवर्ड, उससे एक्स कोऑर्डिनेट मिल जाएगा, जो इधर बना रहे हो उससे वाई कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। खत्म कहानी। अब हम अगला वाला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया सबको कि बी और एफ की डिस्टेंस कैसे निकालेंगे? सिंपल कोऑर्डिनेट देखो और डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दो, आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम अपना। अब भाई ये कह रहे हैं the centre Z of the figure, जो जेड है, लेकिन जेड यहाँ पे दिया नहीं है, A B C D E F G H, और जेड कहीं दिया नहीं है, P Q R S T U V W जो भी है। जेड जो है of the figure will be the point of intersection of the diagonal of the quadrilateral W X O P. भाई डब्ल्यू एक्स ओ पी को पकड़ो, डब्ल्यू कहाँ है? ये रहा भाई साहब, डब्ल्यू यहाँ है, ये रहे। एक्स कहाँ है? एक्स भाई साहब ये है। ओ कहाँ है? ओ भाई साहब यहाँ है। पी कहाँ है? पी भाई साहब यहाँ है। तो डब्ल्यू एक्स ओ पी क्या बन रहा है? क्वाड्रिलेटरल। हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो, डब्ल्यू एक्स ओ पी एक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है। ये रहा डब्ल्यू एक्स ओ पी, हाँ बन गया क्वाड्रिलेटरल, लो ठीक है। ये अब ये कह रहे हैं कि इनका जो डायगोनल्स हैं उनका इंटरसेक्शन कराओगे। अच्छा ठीक है, लो डायगोनल उन्होंने बना दिया, इसका डायगोनल बना दिया ये, और इसका डायगोनल बना दिया ये। तो ये जो पॉइंट है ये जेड होगा। अब उसके, उसके बता दो, इसके जेड के कोऑर्डिनेट बता दो। तो जेड के कोऑर्डिनेट कैसे बताएँगे? तो जेड भाई साहब क्या है? मिड पॉइंट है। किसका किसका मिड पॉइंट है? इस डायगोनल का। और, और यहाँ पर आप ये देखो पहले कि ये जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है वो क्या बन रहा है? रेक्टेंगल है। तो अगर इसका मिड पॉइंट पता चल जाए तो काम खत्म है। तो चाहे तो आप पी क्यू देखो, यहाँ पे देखो डब्ल्यू एक्स ओ पी, ठीक है, यहाँ पे पी है, सॉरी पी इधर है और ओ इधर है, तो इनको ज्वाइन किया है और ये बोल रहे हैं कि भाई इनका जो मिड पॉइंट है ये जेड है। तो पहले भाई कोऑर्डिनेट तो पता कर लो इसके, एक्स के, डब्ल्यू के, ओ के, ओ पी के। कैसे पता करेंगे? फिर से भाई डब्ल्यू के नीचे एक एरो बनाओ, ये छह पे जा रहा है, इधर बनाओगे तो कितने पे जा रहा है? ये दो पे जा रहा है, तो इसके कोऑर्डिनेट कितने हो गए? छह कॉमा दो, ठीक है। एक्स के देखो, एक्स तो भाई यहीं पे पड़ा है माइनस चार पे, एक्स कहाँ पे पड़ा है? माइनस चार पे पड़ा है ना, तो एक्स के कोऑर्डिनेट माइनस चार है और ये एक्स एक्सिस पे है तो ये माइनस फोर कॉमा जीरो हो गया। लो भाई, अब ओ के कोऑर्डिनेट देखो, तो ओ को नीचे परपेंडिकुलर डालो एक जल्दी से, तो ओ का ये नीचे परपेंडिकुलर डाला तो ये कहाँ पे जा रहा है? पाँच पे जा रहा है, ओ पाँच पे जा रहा है, और इधर डाला तो किधर जा रहा है? ये नौ पे जा रहा है, तो यहाँ पे कितना हुआ? फाइव कॉमा नाइन, ठीक है। अब पी के कोऑर्डिनेट देखो, तो पी का नीचे परपेंडिकुलर डालो यहाँ पे ऐसे, तो कितने पे जा रहा है ये? तीन पे जा रहा है ना, और यहाँ पर देखो ये कितने पे जा रहा है? ग्यारह पे, तो ये जा रहा है तीन पे और ग्यारह पे, ठीक है बच्चों। अब जेड चाहिए, जेड के हमको चाहिए कोऑर्डिनेट, तो जेड जो है वो इंटरसेक्शन है ना दोनों डायगोनल का, It means it is the mid point. Z क्या है? मिड पॉइंट है। किन का? दोनों का। पी एक्स का भी मिड पॉइंट है और किसका मिड पॉइंट है? डब्ल्यू ओ का भी मिड पॉइंट है, दोनों का मिड पॉइंट है। और मिड पॉइंट निकालने का तरीका क्या होता है? जैसे अगर ये लाइन दे रखी है एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू वाई टू दे रखा है, तो इसका अगर मिड पॉइंट चाहिए हो तो कैसे निकलता है? X one plus x two upon two comma y one plus y two upon two, यही तो तरीका होता है। तो भाई इनका मिड पॉइंट निकालना तो चाहे तो पी एक्स से निकाल लो या डब्ल्यू ओ से निकाल लो, किससे आसानी पड़ेगी? चलो पी एक्स से निकाल लेते हैं। तो पी एक्स को अगर लेंगे तो पी एक्स का मिड पॉइंट निकाल लो। तो भाई इसके कोऑर्डिनेट क्या है? इसको एक्स वन वाई वन मान लो और इसको एक्स टू वाई टू मान लो, ठीक। तो यहाँ पर इसको मिड पॉइंट क्या आएँगे? Coordinates of Z, coordinates of Z is equal to mid point of P X. P X के मिड पॉइंट ले लेंगे। तो यहाँ पे पी एक्स क्या आया बच्चों? तो यहाँ पर तीन और माइनस चार, three minus four upon two. दूसरा क्या होगा? Eleven plus zero upon two, three और माइनस फोर, इलेवन और जीरो। तो ये कितना हुआ? माइनस का वन अपॉन टू और ये कितना हुआ? इलेवन अपॉन टू। ये रहे भाई साहब कोऑर्डिनेट किसके? जेड के। अरे ये क्वेश्चन सॉल्व करना इंपॉर्टेंट नहीं, ये क्या चाह रहा है? देखो ये तुमको इतना बड़ा डायग्राम दिया है, इस डायग्राम में तुमको बस कोऑर्डिनेट ढूंढना आना चाहिए। और दूसरा कॉन्सेप्ट क्या लगा कि मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं किसी भी लाइन सेगमेंट का, तो x one plus x two upon two, y one plus y two by two upon two. तो दूसरा क्वेश्चन समझ में आया? तो यहाँ पर कोऑर्डिनेट ऑफ जेड समझ में आया कैसे निकालें? भाई इसका जो डायगोनल था उसका मिड पॉइंट निकाल लिया, मिड, और पहले डायगोनल के कोऑर्डिनेट देख लिए यहाँ से डायग्राम से, और मिड पॉइंट निकालने का तरीका क्या है? X one plus x two upon two y one plus y two upon two कर दिया, आ गया आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the coordinate of the point on the y axis equidistant from point A and G. अब पहले तो पॉइंट ए और जी को ढूंढो, फिर ये कुछ इक्विडिस्टेंट की बात कर रहा है, फिर वाई एक्सिस की बात कर रहा है। या तो ये करो और या फिर आप ये कर दो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। अब मैं अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करता तो मैं तो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम निकालता। इसका आंसर आपको समझ में आएगा अभी जब दोबारा करेंगे। मैं दोनों सॉल्व कर दे रहा हूँ, लेकिन इसका जो दूसरा वाला पार्ट है वो बहुत ईजी है। पहले पार्ट में थोड़ी थोड़ी सी कैलकुलेशन है, ये आपको तब समझ में आएगा जब आप बहुत सारी केस स्टडी सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो अब हम पहले इस वाले पार्ट को करते हैं। तो पहले ए और जी के कोऑर्डिनेट तो देख लें। तो भाई ए कहाँ है? ये रहा ए। जी कहाँ है? ये रहा जी। तो ए के कोऑर्डिनेट कहाँ है? ए के कोऑर्डिनेट कैसे निकालोगे? यहाँ पे नीचे जाओ, हाँ नीचे गए भाई माइनस टू पे जा रहा है, और इधर गए तो कितने पे जा रहा है भाई? दो पे जा रहा है। तो इसके कोऑर्डिनेट कितने? माइनस टू कॉमा टू हो गए। ओके डन। जी के कोऑर्डिनेट कहाँ है भाई? जी, जी के नीचे जाओ, लो जी के नीचे चले गए। ये कितने पे जा रहा है? माइनस चार पे। ये कितने पे जा रहा है? सात पे। तो ये कितना? माइनस फोर कॉमा सेवन। तो भाई ए के कोऑर्डिनेट हमको समझ में आ गए कि ए के कोऑर्डिनेट है हमारे माइनस टू कॉमा टू और जी के कोऑर्डिनेट है हमारे Minus four comma seven. अब क्या कह रहे हैं, ए और जी से कोई एक पॉइंट है, what are the coordinate of the point on y axis. अब यहाँ पर ये है वाई एक्सिस, ये वाई एक्सिस है, ठीक। अब यहाँ से ए और जी से इक्विडिस्टेंट पे है, मतलब यहाँ से कोई पॉइंट है जिसकी डिस्टेंस जी से भी जितनी है उतनी ही डिस्टेंस ए से है। तो पहली बात तो कोई भी पॉइंट वाई एक्सिस पे जो होता है, कोई भी point, any point on the y axis, उसमें एक्स की वैल्यू जीरो रहेगी। तो इसके अगर हम कोऑर्डिनेट मानेंगे, क्योंकि निकालना पड़-, निकालना है ना कि वो पॉइंट क्या है, तो अगर उसके कोऑर्डिनेट निकालना है तो हमारे कोऑर्डिनेट मानोगे क्या, एक्स की वैल्यू जीरो मानोगे। तो इसका कोई भी general point on y axis का क्या होता है, जीरो कॉमा वाई, क्योंकि एक्स की वैल्यू तो जीरो रहेगी तो जीरो कॉमा वाई। तो भाई यहाँ पर वाई एक्सिस पर यहाँ से इक्विडिस्टेंस है, ये पॉइंट वाई एक्सिस पर है, ये किस पे है, वाई एक्सिस पर। तो वाई एक्सिस पे जो पॉइंट होता है वो जीरो कॉमा वाई, इसकी डिस्टेंस यहाँ से, अगर मैं इसको मैं पी मान लूँ तो इसकी डिस्टेंस जितनी यहाँ से है उतनी यहाँ से है, इक्वल है। तो इसका मतलब P G is equal to बोला गया है पी ए। फिर से भाई डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओ, P G is equal to P A है, डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओ। इसको मैं मानता हूँ एक्स टू बाई टू, इसको इस अभी जब इसको निकालूंगा तो एक्स वन बाई वन मान लूंगा, तो यहाँ से क्या आएगा जीरो, इसमें से इसको घटाओ जीरो प्लस फोर का होल स्क्वायर प्लस दूसरा क्या होगा वाई माइनस सेवन का होल स्क्वायर, दूसरा क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो माइनस माइनस टू है तो जीरो प्लस टू हो जाएगा। मैं, मैं डिस्टेंस फॉर्मूला लगा रहा हूँ, ठीक है, प्लस वाई माइनस टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब ये जब रूट है दोनों तो squaring both side, squaring both side, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा चार चौक सोलह प्लस वाई माइनस सेवन का whole square is equal to कितना हो जाएगा दो दूनी चार प्लस वाई माइनस टू का होल स्क्वायर, तो ये सिक्सटीन होगा। अब इसका होल स्क्वायर खोलेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा बच्चों, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर प्लस ये कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन माइनस का फोर्टीन वाई, देख रहे हो कितना कैलकुलेशन है, प्लस फोर इधर प्लस यहाँ पे क्या होगा y square plus four minus का टू टू जा फोर वाई, ठीक है। अब यहाँ से देखो वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर हो गया कैंसिल, और क्या करें अब फोर्टीन बाई इधर है उधर माइनस का फोर बाई, तो इसको और इसको एक तरफ लो और नंबर है, अब तो बाई बचा और नंबर बचा है, तो चार और चार ये आठ हो गए और ये फोर्टी नाइन हो गए, तो इसको ले जाते हैं उधर, तो फोर्टीन वाई माइनस का four y is equal to यहाँ पर तुम्हारा नंबर है, इसको सबको इधर ले आओ, sixteen plus forty nine, sixteen plus forty nine और माइनस का ये कितना हुआ माइनस का एट, ये कितना हो जाएगा सोलह में से आठ गया, तो ये हो जाएगा फिफ्टी सेवन आएगा ये, ठीक है। तो ये चौदह में से चार गया, ये दस वाई और ये आ जाएगा फिफ्टी सेवन, तो यहाँ से y is equal to आया फिफ्टी सेवन अपॉन टेन, मतलब फाइव पॉइंट सेवन। वाई की वैल्यू क्या आई फाइव पॉइंट सेवन, तो ये कोऑर्डिनेट क्या हो गया बच्चों zero comma five point seven.
इसके दो नंबर मिलेंगे तुमको। तो पूरा का पूरा डिस्टेंस फॉर्मूला पे बेस्ड है ना। अब या तो ये कर दो, अब मैं मैं क्या कह रहा था, मैं होता तो ये नहीं करता, क्यों? दूसरा है एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, तो वो बहुत आसान है। अब दूसरा पार्ट इसका क्या है, या तो ये दोनों नहीं करने, दोनों नहीं कर रहे हैं, तीसरे पार्ट में हमको ऑप्शन दे रखा है कि अपनी स्ट्रेंथ के हिसाब से कोई सा एक पार्ट कर लो। तो हम इतनी कैलकुलेशन क्यों करेंगे, स्क्वायर करो, ये करो, वो करो, तो इससे आसान हमको ये पड़ेगा ना एरिया ऑफ ट्रेपीजियम। चलो देखते हैं कैसे पड़ेगा। तो ये ये समझ में आ गया बच्चों, ये वाला ये वाला पार्ट समझ में आया, ये कैसे आया? इक्विडिस्टेंस का क्या मतलब है, बाई एक्सिस पे जनरल पॉइंट का क्या मतलब है? तो any point on the y axis, कोई भी बाई एक्सिस पे कोई जनरल पॉइंट पूछे तो उसकी वैल्यू क्या होगी, बाई एक्सिस पर है तो यहाँ एक्स जीरो होगा तो जीरो कॉमा बाई, और एक्स एक्सिस पर बोल देता तो इसकी वैल्यू क्या होती, एक्स कॉमा जीरो। समझ में आ गया बच्चों? चलो अब हम करते हैं <clears throat> third part अपना, जो कि है इसी का जो थर्ड पार्ट है कि अब हमें अगर ये ना निकालना होता ए और जी के अलावा, मैं हमको पूछा कि ए जी ए एफ जी एच जो ट्रेपीजियम है उसका एरिया बता दो। तो पहले देखो ए कहाँ है बच्चों, ए ए ये रहा, एफ कहाँ है ये रहा, जी कहाँ है ये रहा, एच कहाँ है ये रहा। तो अब इसमें ना ये इतना इजी है कि इसमें क्या कहते हैं तुमको कोऑर्डिनेट की भी जरूरत, मतलब डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने की भी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो ये सेम लाइन पे है, तो जब सेम लाइन पे दो पॉइंट होते हैं, इस पॉइंट जैसे अगर मान लो ये सेवन कॉमा जीरो है और यहाँ पर टू कॉमा जीरो है, तो इसका डिस्टेंस फॉर्मूला मत लगाओ, इसमें इसका जो डिस्टेंस होगा वो इसमें से इस कोऑर्डिनेट में से इस कोऑर्डिनेट को घटा दो, तो सात में से दो गए, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, पाँच यूनिट होगी। ठीक है, तो यहाँ पर हमको ए एफ जी एच, ये रहा ट्रेपीजियम, ये रहा, इसका एरिया पूछा है ये, तो इसका ट्रेपीजियम का एरिया पूछा भाई साहब, तो पहले एरिया ऑफ ट्रेपीजियम होता क्या है पहले तो यही पता होना चाहिए, तभी तो ये इजी दे दिया, क्योंकि जिसको एरिया ऑफ ट्रेपीजियम पता होगा वही कर पाएगा। एरिया ऑफ ट्रेपीजियम वो होता है one upon two into sum of parallel side into height. भाई पैरेलल साइड इसमें कौन कौन सी है, जी एच, तो यहाँ पे एरिया क्या होगा one upon two into G H, और दूसरा पैरेलल साइड दूसरी कौन सी है, दूसरी एक तो जी एच है, दूसरी कौन सी है एफ ए, और हाइट क्या है इसकी, हाइट ये है, ये वाली हाइट है, ये ये इंटू हाइट। ठीक, तो पहले भाई ये देखो एफ ए कितनी, एफ कितना है, एफ के कोऑर्डिनेट देखियो, एफ के कोऑर्डिनेट देखे तो भाई यहाँ पर ये आ, ये पूरा की पूरी लाइन है, तो यहाँ से एफ की डिस्टेंस देखो, एफ की डिस्टेंस देखो, यहाँ से बाई एक्सिस पे देख लो इसको, ये है नौ यूनिट पे, नौ यूनिट पे है, और ये ए कितने यूनिट पे, दो यूनिट पे, और ये सेम लाइन पे है, तो ये नौ यूनिट यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरी लाइन कितनी है, नौ यूनिट, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी है, दो यूनिट, तो ये कितनी हो गई, सात यूनिट हो गई ना, डिस्टेंस नॉर्मल लगाओ तब भी सात आएगी। इसी तरह ये कितना यूनिट है यहाँ पे, जी कितना है, सात पे जा रहा है, तो जी सात पे जा रहा है यहाँ पे, और एच कितने पे जा रहा है, चार पे जा रहा है। तो ये अगर पूरा सात है और ये यहाँ से चार है तो सात में चार गया, ये तीन हो गया, तो ये तीन हो गया, ये सात हो गया, देख के ही पता चल गया। तो हमारे पास जी एच कितना है, तीन है, और एफ ए कितना है, एफ ए भाई सब सात है। अब इसकी हाइट पता करनी है, तो हाइट यहाँ पर ये देखो जी जो है, एच जो है वो कितने पे है, माइनस चार पे, और ये तुम्हारा कितने पे है, दो यूनिट, हाइट इसकी दो यूनिट है ना, माइनस दो से लेकर माइनस चार के बीच में ट्रेपेजियम बना है, तो यहाँ से हाइट कितनी है, दो यूनिट, तो यहाँ से हाइट कितनी लगाएँगे अपन लोग, दो यूनिट, तो यहाँ पे थ्री प्लस सेवन इंटू दो, तो कितना हुआ, सात और तीन दस यूनिट, दस स्क्वायर यूनिट इसका एरिया होगा, मतलब आंसर आ जाएगा दस। मतलब इसमें किया क्या था, देखो दोबारा देखो, दोबारा देखो बच्चों, इसको सॉल्व भी नहीं कर रहा था, इसका एरिया चाहिए तो एफ ए एच जी, भैया ये पूरा सात है, ये पूरा नौ है, ठीक है, ये भैया दो है, तो नौ में से दो गया, इतना ही तो चाहिए हमें, ये कितना हो गया, सात हो गया, ठीक है, ये भैया हमारा कितना है, ये पूरा भैया सात है हमारा, ये भाई साहब हमारा कितना है, चार है, तो हमको तो इतना चाहिए है, सात में से चार का ये कितना हमारा तीन, तो हमको ये तीन भी मिल गया, हमको ये भी मिल गया सात, तो एक पैरेलल साइड हमको ये मिल गई, दूसरी पैरेलल साइड हमको ये मिल गई, और यहाँ पर ये इसकी हाइट मिल गई। तो बॉक्स गिन लो, कुछ नहीं तो बॉक्स गिन लो, एक बॉक्स दो बॉक्स, इनके बीच में कितने बॉक्स है, दो बॉक्स है, तो इनकी हाइट कितनी होगी, दो यूनिट होगी। आप फॉर्मूला लगा दो यहाँ पे, एरिया क्या आएगा, one upon two sum of parallel side three plus seven into height दो, दो से दो कट गया, सात और तीन दस स्क्वायर यूनिट। तो ये है पूरी की पूरी केस स्टडी पहली। तो केस स्टडी हमने आज पहली सॉल्व की जो कि थी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पे बेस्ड, ठीक है। इसी तरह हम धीरे धीरे करके जितनी भी केस स्टडी हैं जो सारी की सारी इंपॉर्टेंट है वो सारी कर लेंगे। और अगर आपने इस सीरीज को कंप्लीट किया, केवल केस स्टडी जो मैं करा रहा हूँ उसको समझ के कि किस तरह से सॉल्व करते हैं, उतना भी आपने कर लिया, you will be able to score twelve out of twelve, मतलब even you means hundred percent marks in case study which is in in your mathematics paper, जो कि आपका 21 मार्च 2023 को है। इतनी सीरीज को भी आपने फॉलो कर लिया, परेशान नहीं होना, सारी की सारी केस स्टडी जो इंपॉर्टेंट है वो सारी कराएँगे, ठीक है। तो आप ध्यान से और समझ समझ के इन केस स्टडी को सॉल्व कीजिए और आपका सेक्शन ई हंड्रेड परसेंट आपका होगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ आज की क्लास हम एंड करते हैं। अब मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट केस स्टडी में, और थैंक्स फॉर वॉचिंग।